जय हिंद एवरीवन। आप पूरे भारत में किसी भी राज्य से हो, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, अगर आप इस साल agniveer जीडी या agniveer ट्रेडमैन या agniveer डब्ल्यूएमपी का पेपर दिए हो तो ये वीडियो आपके लिए है। देखो, काफी सारे लोग ऐसा कमेंट करके पूछ रहे हैं ना कि मैं इस बार agniveer जीडी का पेपर दिया हूँ या agniveer ट्रेडमैन का पेपर दिया हूँ, या लड़कियां लोग पूछ रहे हैं कि मैं agniveer डब्ल्यूएमपी का पेपर दिया हूँ, तो वो लोग बोल रहे हैं कि मैं इतना प्रश्न सही किया हूँ और इतना प्रश्न मेरा गलत हुआ है, तो मेरा कितना नंबर बन सकता है। तो इस डाउट को लेकर जितने लोग भी परेशान हो, ये वीडियो देखने के बाद ये डाउट आप लोगों के मन से हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा, ठीक है ना। दूसरा नंबर, काफी सारे लोग कमेंट करके बार बार ये पूछ रहे हैं कि हम लोग का दौड़ किस तरह से कराया जाता है, मतलब दौड़ में कितना नंबर मिलता है, बीम में कितना नंबर मिलता है और दौड़ में टाइमिंग कितना मिलता है। तो ये भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में बता दूंगा, क्योंकि मैं खुद आर्मी का दौड़ मारा हूं और ज्यादा टाइम का बात नहीं है, ठीक है ना। इससे पहले जो भर्ती निकाला गया था उसी में मैं दौड़ मारा था, एक्सीलेंट दौड़ मारा था, ठीक है ना। तो मैं आप लोगों को जो कुछ भी बताऊंगा वो सारी चीजें रियल बताऊंगा। सबसे पहला नंबर, तो जितने भी साथी इस बात को लेकर परेशान हो रहे हो, मान लो जैसे कुछ लोग बोला है कि मैं 45 प्रश्न करके आया हूं, जिसमें से मेरा जैसे 35 प्रश्न सही है और 10 प्रश्न गलत है, तो वो लोग बोल रहे हैं कि मतलब मेरा कितना नंबर बन सकता है। तो सीधा सीधा पता है आप लोगों को कैसे जोड़ना है। आप लोगों को जैसे 10 प्रश्न गलत हो रहा है ना, तो 5 नंबर काट लेना है। अब मान लो 45 प्रश्न करके आए हो तो 10 प्रश्न गलत है तो आपका 35 प्रश्न सही हुआ। अब एक प्रश्न 2 नंबर के रहते हैं तो 35 प्रश्न 70 नंबर के हो जाएंगे, और आपका जो 10 प्रश्न गलत हुआ है तो उसका आप लोग 5 नंबर काट लो। 2 प्रश्न गलत होगा ना तो 1 नंबर कटेगा। जैसे 1/4 का निगेटिव मार्किंग का मतलब ये हुआ ना, एक प्रश्न आपका 2 नंबर का था तो मतलब जब 2 प्रश्न आपका गलत होगा, 2 प्रश्न आपका 4 नंबर का हो जाएगा। जब 2 प्रश्न गलत होगा तो आपका 1 नंबर कट जाएगा, ठीक है ना। तो 10 प्रश्न गलत हुआ तो सीधा सीधा 5 नंबर कट गया, और उधर आपका 35 35 70 नंबर बन रहा है, 70 में से आप लोग 5 घटा दो तो 65 नंबर हो जाएगा। तो आप लोग कंफ्यूजन में नहीं पड़ना, ठीक है ना। आप लोग ये नहीं सोचना कितना मैं जोड़ जोड़ घटाना किया हूँ, सीधा सीधा सा बात है। अगर आप 30 प्रश्न करके आए हो, ठीक है, 20 प्रश्न आपका सही है, 10 प्रश्न आपका गलत है, तो जो सही है उसका नंबर पहले जोड़ लो, ठीक है ना। 20 प्रश्न है तो 20 प्रश्न का आपका 40 नंबर हो गया, ठीक है ना। और जो 10 प्रश्न गलत हुआ है तो गलत का 10 प्रश्न का 5 नंबर काट दो, तो 40 में से जब 5 घटा दोगे तो 35 नंबर हो जाएगा। तो इसको लेकर आप लोग परेशान नहीं होना, ठीक है ना। इस तरह से आप लोग जोड़ लेना कि आपका करेक्ट कितना नंबर बन रहा है। वैसे बहुत कम ही लोगों को यह सब पता रहता है कि मेरा इतना प्रश्न सही हुआ है, इतना प्रश्न गलत हुआ है। कुछ लोग तो बस उसी तरह से बोल देते हैं, ठीक है ना। सभी लोगों को एक्यूरेट नहीं पता रहता है। अब बात कर लेते हैं agniveer जीडी, ट्रेडमैन और डब्ल्यूएमपी के लिए जो agniveer में 1600 मीटर का दौड़ कराया जाता है उसके बारे में मैं आप लोगों को पूरा विस्तार से बता दे रहा हूं। ये पूरा वीडियो ध्यान से देखने के बाद आप लोगों को दौड़ से रिलेटेड दूसरा कोई वीडियो देखने का जरूरत ही नहीं पड़ेगा।
मैं यहाँ पर लिख कर नहीं बता रहा हूँ, लेकिन सारी चीज़ों को समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। अगर आप लोगों को समझ में आएगा तो कमेंट में एक कमेंट कर देना कि हाँ आपका बताया हुआ बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। देखो दौड़ में टोटल दो ग्रुप बनते हैं, एक ग्रुप एक्सीलेंट वाला होता है और दूसरा ग्रुप गुड वाला होता है, ठीक है ना। और दौड़ में आपको पूरे पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड के टाइम मिलते हैं सोलह सौ मीटर दौड़ने के लिए। लड़कों का मैं बता रहा हूँ, लड़कियों का तो आठ मिनट साढ़े आठ मिनट के आसपास में मिलते हैं, ठीक है ना। लड़कों का जीडी और ट्रेडमैन का मैं बता रहा हूँ, पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड सोलह सौ मीटर दौड़ने के लिए मिलते हैं। जो लोग पाँच मिनट बीस सेकंड से पहले आ जाते हैं, मैं खुद स्टॉप वॉच लगाकर देखा हूँ, ठीक है ना। जो लोग पाँच मिनट बीस सेकंड से पहले आ जाते हैं तो वो लोग एक्सीलेंट में दौड़ मार देते हैं, ठीक है ना। और जो लोग पाँच मिनट बीस सेकंड से बाद में दौड़ मारते हैं तो वो लोग गुड मतलब गुड में दौड़ मारते हैं। अब एक्सीलेंट में दौड़ मारने से क्या फायदा होगा और गुड में दौड़ मारने से क्या फायदा होगा, तो देखो अगर आप एक्सीलेंट में दौड़ मार दे रहे हो तो दौड़ में आपको पूरे साठ नंबर मिलेंगे, ठीक है ना। अगर आप गुड में दौड़ मारोगे तो दौड़ में आपको सिर्फ अड़तालीस नंबर मिलेंगे, बारह नंबर घट जाएंगे। तो दौड़ का बहुत ज्यादा मायने रखता है, ठीक है ना। अब देखो ये तो आपका दौड़ वाला बात हो गया। अब दौड़ के बाद आप लोगों का बीम खिंचाया जाता है, ठीक है ना। तो बीम भी बहुत ज्यादा मायने रखता है। आप लोगों के सिलेक्शन में ये दौड़ और बीम बहुत ज्यादा भूमिका निभाता है। जिस तरह से पढ़ाई करते हो ना उसी तरह से बीम भी खींचना पड़ेगा और दौड़ना भी पड़ेगा, ठीक है ना। क्योंकि आपका सपना है फौजी बनना, तो कोई भी बहाना वहाना नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। बहाना करोगे तो कुछ नहीं कर पाओगे, मेहनत करना है, बहाना नहीं करना है। बहाना तो सब लोग करते हैं कि ये होता तो वो कर लेता, वो होता तो वो कर लेता, मतलब बहाना नहीं करना है, अपने तरफ से हंड्रेड परसेंट देना है। अब बीम वाला मैटर आप लोग समझ लो। बीम आपको टोटल दस बीम खिंचाया जाता है, ठीक है ना। अब दस बीम पर टोटल चालीस नंबर मिलते हैं। मान लो आप एक्सीलेंट में दौड़ मार दिए तो आपका साठ नंबर उधर बन गया और इधर दस को पूरा पूरा बीम मार दिए तो चालीस नंबर इधर बन गया, तो आपका फिजिकल में ना पूरे के पूरे सौ नंबर मिलेंगे। तो फिर फाइनल सिलेक्शन होने का बहुत ज्यादा चांस रहेगा। अब मान लो उधर आप एक्सीलेंट दौड़ मार रहे हो और बीम का अच्छे से तैयारी नहीं किए हो, इधर नौ को बीम मार दे रहे हो, तो एक बीम कम होने से आपका सात नंबर कट जाएगा, ठीक है ना। मतलब चालीस नंबर के जगह अगर नौ को बीम मारोगे ना तो तैंतीस नंबर मिलेगा। तो बीम पर भी ज्यादा से ज्यादा फोकस करना है, ठीक है ना। एक बीम की वजह से आपका सिलेक्शन रुक जाएगा। पेपर में अगर एक क्वेश्चन गलत कर दोगे, एक क्वेश्चन कम कर दोगे, आप बीम पूरा पूरा मार दोगे तो सिलेक्शन होने का चांस रहेगा, लेकिन बीम में कमी नहीं करना है, ठीक है ना। दस बीम मारोगे तो चालीस नंबर मिलेगा, नौ बीम मारोगे तो तैंतीस नंबर मिलेगा, आठ बीम मारोगे तो सत्ताईस नंबर मिलेगा, ध्यान रखना, ठीक है ना। अगर सात बीम मारोगे तो इक्कीस नंबर मिलेगा, छः बीम मारोगे तो सोलह नंबर मिलेगा, पाँच बीम मारोगे तो फेल हो जाओगे, ठीक है ना। तो ये आपका बीम वाला मैटर है। तो आपको दौड़ के बारे में भी पता चल गया कि दो ग्रुप में दौड़ होता है, बीम चालीस नंबर का होता है, ये भी पता चल गया। जब आपका दौड़ हो जाएगा, बीम हो जाएगा, तो नॉर्मल जिग जाग बैलेंस होता है, वो तो सब लोग कर लेते हैं। फिर वो लोग नौ फीट का गड्ढा कुदाते हैं, वो भी मतलब सब लोग कर लेते हैं, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें होने के बाद इस साल आपका मेडिकल होने से पहले एडेप्टेबिलिटी टेस्ट होगा, तो उसको लेकर आप लोग परेशान नहीं होना, ठीक है ना। ज़्यादा लड़के उसमें नहीं छटेंगे।
क्योंकि अगर ज़्यादा लड़के वो लोग छाट देंगे तो फिर अच्छे अच्छे लड़के छट जाएंगे, तो कौन जाएगा वहाँ पर बॉर्डर पर लड़ने, मतलब वो लोग मानसिक संतुलन चेक करेंगे। तो एडाप्टेबिलिटी टेस्ट के टाइम आपके पास मोबाइल होना चाहिए, एंड्रॉयड मोबाइल होना चाहिए और उसमें रिचार्ज भी होना चाहिए, आर्मी की तरफ से ये बोला गया है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है ना। उसके बाद से ये सारी चीज़ें हो जाएंगी तो फिर आप लोगों का मेडिकल होगा, मेडिकल होने के बाद से आप लोगों का फाइनल मेरिट लिस्ट आ जाएगा। और जिन लोगों का 35 प्रश्न के आसपास में सही होगा, एक्सीलेंट दौड़ मार देंगे, बी में एक्सीलेंट मार देंगे ना, तो मैं लिख कर यहीं पर दे दे रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट उनका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा, ठीक है ना, कोई भी शक नहीं है। अगर तैंतीस प्रश्न चौंतीस प्रश्न सही होगा, एक्सीलेंट दौड़ मार दोगे, एक्सीलेंट बी मार दोगे ना, तो हंड्रेड परसेंट आपका नाम आ जाएगा। तो आप लोगों को मतलब मेहनत करना है, ठीक है ना। आप लोगों का जो भी कमेंट आ रहा था वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को समझाने का कोशिश किया हूँ। अगर आप लोगों को समझ में आया होगा तो कमेंट करके ज़रूर बताना। और दौड़ के लिए तो वही बीस प्रश्न के आसपास में सही होगा तो आपको दौड़ के लिए बुला लिया जाएगा। बाकी अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट होगा तो कमेंट करके बताना। अभी इंडियन नेवी का क्लास चल रहा है तो उस क्लास को भी आप लोग करते रहो, ठीक है ना। बाकी चलो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपके मन में कोई डाउट होगा तो कमेंट करके बताना, ठीक है ना। जय हिंद, वंदे मातरम।